Hello friends, my own tech guide में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने ITI रजिस्ट्रेशन फॉर्म 2023 भरा था और आप अपना allotment चेक करना चाहते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अपना allotment अपने घर बैठे कैसे देख सकते हैं। तो दोस्तों, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास जो एक फॉर्म होगा उसकी सहायता से आप अपना allotment चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको कोई ब्राउज़र ओपन करना होगा। यहाँ पे मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे M P I T I counselling search करना है। सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे M P I T I admission देखने को मिलेगा। इस पर आपको क्लिक करना है। ऊपर ही आपको इसकी साइट देखने को मिल जाएगी। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका एक पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, पंजीकरण नंबर और पासवर्ड मांगेगा। तो यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, जो कि आपने रजिस्ट्रेशन कराया होगा तो आपको एक नंबर मिला होगा, और पासवर्ड में आपका डेट ऑफ बर्थ होता है। तो चलिए यहाँ पे मैं रजिस्ट्रेशन नंबर डाल लेता हूँ। इसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है बिना किसी सिंबल के। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है सीधे यहाँ पे आपको डाल देना है। और दोस्तों, अगर आपको आईडी पासवर्ड पता नहीं है तो आपने जो भी ईमेल दिया होगा उस ईमेल में आपका आईडी पासवर्ड आया होगा, वहां से भी आप इसे चेक कर सकते हैं। इसके बाद आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, नाम, ये डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ ऊपर यहाँ पे आपको तीन लाइन देखने को मिलेगी, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप अपना सारी डिटेल यहाँ से देख सकते हैं, जैसे रजिस्ट्रेशन, शैक्षणिक योग्यता, फोटो अपलोड, पंजीकरण शुल्क शुल्क यहाँ पे आपने जो भी रजिस्ट्रेशन किया होगा आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सबसे नीचे आपको allotment रिजल्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आप आपको कौन सी college अलॉट हुई है और आपका allotment फ़ीस कितना है। यहाँ पे अगर आप अगले राउंड में चाहते हैं कि आपका नाम आए तो यहाँ पे आप देख टिक कर सकते हैं। अगर आप इसी में प्रवेश लेना चाहते हैं तो यहाँ पे टिक करेंगे और यहाँ पे अगले राउंड के लिए आप वेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको लॉक चॉइस करना है। तो दोस्तों, ये सब करने के बाद यहाँ पे आप अपना चॉइस को लॉक कर सकते हैं और लॉक करने के बाद आप इसे अपने college में जाके जमा कर देंगे। इसके बाद आपका एडमिशन कंफर्म होने के बाद आप पेमेंट वगैरह फीस प्रोसेस कर सकते हैं। सो दोस्तों, इस प्रकार से आप अपना allotment देख सकते हैं। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।